नमस्कार दोस्तों, बांग्लादेशी अभिनेत्री राइमा इस्लाम शिमू, जो कि कथित तौर पर पिछले कुछ दिनों पहले लापता हो गई थी, लेकिन उनका डेड बॉडी ढाका के केरानीगंज में एक पुल के पास बोरी में मिला है। <clears throat> इलाके के स्थानीय लोगों ने police को जानकारी दी और आपको बता दूं कि 17 जनवरी को कदम टोली क्षेत्र के अलीपुर ब्रिज के पास अभिनेत्री का शव देखा गया और police को इसकी सूचना दी गई। अब शव बरामद होने के बाद अभिनेत्री के पति को हिरासत में ले लिया गया है और police द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक रायना की निर्मम हत्या की गई है। अभिनेत्री के शरीर पर चोट के कई निशान हैं। हत्या के बाद रविवार को राइमा इस्लाम शिमू का शव बोरे में बांधकर पुल के पास फेंक दिया गया था और police के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि शव को पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेज दिया गया है। मामले की जांच चल रही है। शिमू के लापता होने के बाद रविवार को उनके परिजनों ने कालाबगन थाने में शिकायत दर्ज कराई थी और police ने अस्वाभाविक मौत का मामला भी दर्ज किया और पूछताछ के लिए अभिनेत्री के पति शखावत अली को हिरासत में ले लिया है। अली के साथ उसके ड्राइवर को भी हिरासत में ले लिया गया है। और ढाका police ने एक बयान में कहा है कि हत्या के पीछे का कारण पारिवारिक कलह बताया था। वहीं अब अभिनेत्री के पति ने हत्या के बाद कबूल कर ली है और शव को पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया गया है। और ढाका की वरिष्ठ न्यायिक मजिस्ट्रेट रोबिया बेगम ने शिमू के पति सखावत अली नोबेल और उसके दोस्त एस एम वाई अब्दुल्ला को मंगलवार को पूछताछ के लिए तीन दिनों के लिए रिमांड पे रखा गया है। आपको ये बता दें कि 45 वर्षीय अभिनेत्री ने उन्नीस में फिल्म वार्तामन से अपनी करियर की शुरुआत की थी। उन्होंने तब से अब तक 25 फिल्मों में काम किया। वो बांग्लादेश फिल्म आर्टिस्ट एसोसिएशन की सहयोगी सदस्य थी। फिल्मों के अलावा उन्होंने टीवी और नाटक में भी बहुत सारे काम किए। आपको बता दें कि अभिनेत्री ने 25 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया और जब police ने छानबीन चालू की तो इस मामले में police ने actress के पति और उसके दोस्त समेत छः लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें ड्राइवर भी है। पारिवारिक विवाद के चलते इस हत्या को अंजाम दिया राइमा के पति ने ही और ये बात उसने police के सामने कबूल कर लिया है। तो सिर्फ bollywood ही नहीं, बांग्लादेश में भी इस तरीके की बातें आम हो गई है, क्योंकि ये इस प्रकार की घटनाएं लगातार चल रही है। अब देखना यही है कि इस मामले में police की कार्रवाई क्या होती है। पति को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया है।